Good morning students, class twelfth के सभी छात्रों का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आशा करता हूँ आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन जरूर प्रेस करें जिससे कि नई वीडियोस का नोटिफिकेशन मिले। और सब्सक्राइब करने के बाद आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाएं, वहां कक्षा बारह का पूरा सिलेबस आपको मिलेगा। फ्लेमिंगो बुक की सारी पोएम्स, सारे लेसन्स, विस्टस बुक्स के विस्टस बुक के कुछ लेसन्स और इंग्लिश ग्रामर कॉम्पोजिशन का जो पार्ट है उसके लेटर राइटिंग, एक्सेप्टिंग और डिक्लाइनिंग इनविटेशन, ये सब कुछ आपको मिलेंगे। करना क्या है, आपको चैनल सब्सक्राइब करना है और प्लेलिस्ट में जाना है। अभी हम लगातार Worksheet जो कि राजस्थान एजुकेशन डिपार्टमेंट के द्वारा इश्यू की जा रही हैं उनको हम सॉल्व कर रहे हैं। और अभी तक जो Worksheets आई थी वो Lost Spring या Deep Water लेसन पर बेस्ड थी। और उन सभी Worksheet को पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्लेलिस्ट में जाएं तो सारी Worksheets आपको वहां मिल जाएंगी। आज हम जो सॉल्व कर रहे हैं वो Worksheet आज ही की डेट सोलह आठ इक्कीस को इश्यू की गई है। लेसन आपका फोर फ्लेमिंगो बुक का और लेसन का नाम है The Rattrap चूहेदानी। और टॉपिक पार्ट वन, क्योंकि एक ही लेसन से कई Worksheet इश्यू की जाती है तो ये पार्ट वन पहली Worksheet है जो Worksheet आधारित है काइंडनेस ऑफ द स्ट्रेंजर, अजनबी की उदारता या दयालुता के ऊपर आधारित है, क्लास ट्वेल्थ के लिए सब्जेक्ट इंग्लिश। एक बार इसके प्रश्नों को देख लेते हैं, सारे प्रश्न क्या हैं इसके। पहला प्रश्न देखिए, how did the man make rat traps, वो व्यक्ति चूहेदानी कैसे बनाता था। क्वेश्चन नंबर दो, how did the rat trap peddler live his life, अपने जीवन आ, में कैसे, किस प्रकार से रहता था। पैडलर, पैडलर होता है जो घूम घूम करके अपना सामान बेचता है एक स्थान से दूसरे स्थान पर। तो Rattrap पैडलर ये चूहेदानी बेचने वाला एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर सामान बेचता था, तो किस प्रकार से अपने जीवन में वो रहता था। What was the idea, कौन सा विचार था, by which he was struck suddenly, जो अचानक से उसके दिमाग में कौंधा या अचानक से उसके दिमाग में चोट मारी, कौन सा ऐसा विचार था। How did the old man receive the rat trap seller into his cottage, किस तरह से वृद्ध व्यक्ति ने uh, अपनी झोपड़ी में उस Rattrap सेलर का स्वागत किया। और क्वेश्चन नंबर पांच, why the wood was compare to a rat trap, कि जंगल को चूहेदानी से क्यों तुलना की गई थी। तो ये पांच क्वेश्चंस हैं जो कि Rattrap लेसन पर आधारित हैं और ये लेसन की वीडियो आपको मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी और आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं इस लेसन की लिंक आपको दे दूंगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी आप इस चैनल की, इस लेसन की लिंक लेकर के इसको स्टडी कर सकते हैं, जिससे कि आंसर्स देने में आपको आसानी रहेगी। और जो बाकी की जो ऑलरेडी जो मैं Worksheet आपको इश्यू कर चुका हूं उन Worksheets के लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ होता है, वीडियो के लास्ट में मैं चर्चा करने वाला हूं आपसे। तो पहला प्रश्न देखिए, how did the old man make rat traps, किस तरह से चूहेदानियां बनाता था। तो देखिए Worksheet 16 अगस्त की आंसर सब स्टार्ट हो गए हैं। पहला आंसर आप देख सकते हैं, The Rattrap seller made rat traps irregularly, कि चूहेदानी बेचने वाला बनाता था रैट ट्रैप्स, चूहेदानियां इरेगुलरली, अनियमित रूप से बनाता था, मीन्स कभी कभार बनाता था। बाय द मटेरियल, उस सामग्री से, which he use to beg, जिसे वो भीख के रूप में मांगता था, फ्रॉम द स्टोर्स, दुकानों से, और बिग फार्म्स या बड़े-बड़े खेतों से। तो बड़े-बड़े खेतों से और दुकानों से भीख के रूप में जो सामान मांग लेता था उस सामग्री से इरेगुलरली, यदा कदा वो चूहेदानियां बनाता था। तो पहले क्वेश्चन का आंसर, आंसर ये हो गया। अभी दूसरे क्वेश्चन को देखिए, how did the Rattrap peddler live his life, किस तरीके से चूहेदानी बेचने वाला अपना जीवन जीता था। देखिए क्वेश्चन नंबर दो, he used to make rat traps, वो चूहेदानी बनाया करता था। He used to make rat traps which was not a profitable business to him, जो कि उसके लिए एक लाभदायक व्यापार नहीं था। चूहेदानियां बनाता था और ये इसके लिए एक लाभदायक बिजनेस नहीं था, लाभदायक व्यापार नहीं था। So he had to depend on begging, इसलिए उसको निर्भर रहना पड़ता था बैगिंग, भिक्षा पर, भीख मांगने पर भी वो निर्भर रहता था। और पैटी थीवरी, और कभी-कभार छोटी-मोटी चोरी भी कर लिया करता था। फॉर हिज लाइवलीहुड, अपनी आजीविका के लिए, अपने जीविकोपार्जन के लिए। तो ये काम किया करता था, वो चूहेदानियां बनाया करता था, जो कि प्रॉफिटेबल बिजनेस नहीं था उसके लिए। इसलिए वो क्या करता था, ही हैड टू डिपेंड, उसे आश्रित होना पड़ता था भीख पर और छोटी-मोटी चोरियों पर, फॉर हिज लाइवलीहुड, अपनी जीविका के लिए। क्वेश्चन नंबर तीन देखें ऊपर से, what was the idea by which he was struck suddenly, अचानक से उसके दिमाग में कौन सा विचार आया, कौन सा विचार उसके दिमाग में कौन था। आंसर तीन, ही यूज टू मेडिटेट, वो सोचा करता था, वो सोचने का आदी था। ही यूज टू मेडिटेट, वो विचार मग्न होने का आदी था। अबाउट हिज रैट ट्रैप्स, अपनी चूहेदानियों के बारे में। वेनेवर ही लोनली, जब वो कभी अकेले प्लॉडेड अलोंग द रोड, जब वो कभी अकेले सड़क पर पैदल चलता था, तो पैदल चलते चलते वो ध्यान मग्न हो जाता था और सोचता था चूहेदानियों के बारे में।
वंस, एक बार, he was struck by the idea, एक बार उसके दिमाग में विचार आया, that the whole world about him was a big Rattrap, कि जो ये पूरा संसार उसके चारों ओर है ये एक बड़े चूहेदानी के जैसा था, बड़े चूहेदानी था। तो ये विचार उसके मन में आया, कौन सा? That the whole world about him, कि पूरा संसार जो उसके चारों ओर है was a big Rattrap, वो एक बड़ी चूहेदानी है। Because, क्योंकि the world offers riches and joy, क्योंकि ये संसार है ये प्रदान करता है खुशियाँ और पैसा, टू पीपल, लोगों के लिए, as Rattrap does to a rat, जिस तरह से एक चूहेदानी चूहे के लिए बैट्स लालची सामग्री प्रदान करती है, उसी तरह से ये जो संसार है ये लोगों के लिए धन और खुशियाँ प्रदान करता है। तो ये जो संसार है बिग Rattrap के जैसा है, बड़ी चूहेदानी के जैसा है, ऐसा विचार उसके दिमाग में कौंधा था। क्वेश्चन नंबर पहले मैंने पांच को कर लिख दिया है यहाँ पे, तो पांच देख लीजिए। Why the wood was compare to a Rattrap, जंगल को चूहेदानी से क्यों तुलना की गई थी? क्वेश्चन नंबर पांच, तो क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, हैविंग स्टील्ड, चोरी करने के बाद, क्या चोरी करने के बाद? थर्टी क्रोनर, तीस क्रोनर चोरी करने के बाद, और क्रोनर एक मुद्रा है जो आप लेसन पढ़ेंगे आपको पता लगेगा, वहां डिटेल से चर्चा की है। हैविंग स्टील्ड थर्टी क्रोनर, तीस, अ, क्रोनर चुराने के बाद, which was like a bait, जो कि एक लालची सामग्री के जैसा था। The Rattrap seller turn his way from the public highway to the woods, जो चूहेदानी बेचने वाला था वो सार्वजनिक सड़क की बजाय मुड़ गया था जंगल की ओर। It was a big and confusing forest, ये एक बड़ा और भ्रमित कर देने वाला जंगल था। So he lost his way, so, so he lost his way to come out of it, इसलिए वो अपना रास्ता भटक गया इसमें से बाहर निकलने का। तो जिस तरह से, अ, चूहा चूहेदानी में फंस जाता है और निकलने का रास्ता नहीं मिलता एक लालच की वजह से, वैसे ही यहाँ पे जो Rattrap सेलर है, चूहेदानी बेचने वाला, वो तीस क्रोनर के लालच में फंस गया जंगल में और वहां से अब निकलने का उसको मार्ग नजर नहीं आ रहा था। क्वेश्चन नंबर चार देखें। क्वेश्चन नंबर चार में मैंने यहाँ पे, आ, लिखा है, आ, जो दिया हुआ है, why the wood was compared to a Rattrap, why the wood was compared to a Rattrap. Question number चार, how did the old man receive the Rattrap seller into his cottage, किस तरह से वृद्ध व्यक्ति ने अपनी झोपड़ी में उसका स्वागत किया था। क्वेश्चन नंबर चार जो कि मैंने लास्ट में लिख दिया है, the old man welcomed the Rattrap seller happily into his cottage, वृद्ध व्यक्ति ने खुश होकर के उसका स्वागत किया अपनी झोपड़ी में।
He served porridge for him in supper रात्रि के भोजन के लिए उसको पॉरिज दलिया सर्व किया था, दलिया परोसा था उसने, वृद्ध व्यक्ति ने। Both of them smoked together दोनों ने साथ मिलकर धूम्रपान किया था। एंड प्लेड मजोल मोजोलिस और फिर साथ में majolis M A M A J O L I S majolis तो साथ में मिलकर उन्होंने मजोलिस भी खेला था। मजोलिस जो कि ताश से खेला जाता है, आप लेसन पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि मजोलिस गेम क्या होता है। तो साथ में मजोलिस भी उन्होंने खेला था। तो इस तरह से उसका स्वागत किया था वृद्ध व्यक्ति ने रैट ट्रैप सेलर का। अब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ ही यहाँ पे मैंने लिखा है subscribe YouTube channel Englishbyumeshguru, जिससे कि कंप्लीट सिलेबस मिलेगा आपको कक्षा बारह का, चैनल की प्लेलिस्ट में मिलेगा। और मैंने आपको बताया कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिलेगी रैट ट्रैप लेसन की, और साथ ही जितनी भी Worksheet जारी की गई हैं राजस्थान एजुकेशन डिपार्टमेंट से, उन सभी की लिंक्स भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स कहाँ होता है? आप मोबाइल को सीधा पकड़िए, सीधा पकड़ के जब मेरी ये वीडियो चल रही होगी तो उस वीडियो के नीचे लिखा हुआ होगा Worksheet based On Rattrap, और उसके साइड में, राइट साइड में एक वी का निशान बना हुआ होगा। उस वी के निशान को आप।